दिल्ली में आज भाजपा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित किया, जिसमें Manoj Tiwari ने सुप्रीम कोर्ट को धन्यवाद किया कि उन्होंने 3 Talaq पर मुस्लिम बहनों के पक्ष में फैसला सुनाया।
आज का दिन बहुत ही ऐतिहासिक हो गया है और भारतीय जनता पार्टी दिल्ली प्रदेश माननीय सुप्रीम कोर्ट को, माननीय न्यायालय को कोटि कोटि धन्यवाद करती है। बहुत लोगों को आज़ादी मिली होगी, हमारा देश भी 15 अगस्त को आज़ाद हुआ था, लेकिन हमारी 3 Talaq से जूझ रही हमारी मुस्लिम बहनों के लिए आज का दिन एक बड़ी आज़ादी का दिन है।
उन्होंने ये भी कहा कि जैसे देश की आज़ादी के लिए गांधी को याद करते हैं, ठीक वैसे मुस्लिम बहनों की आज़ादी के लिए मोदी को याद किया जाएगा।
और मैं समझता हूं जिस प्रकार से भारत की आज़ादी के लिए गांधी जी को याद रखा जाता है, वैसे ही हमारी मुस्लिम बहनों की इस अधिकार की आज़ादी के लिए नरेंद्र मोदी जी के प्रयास को वैसे ही याद रखा जाएगा।
इस कॉन्फ्रेंस में Manoj Tiwari ने कुछ विषयों पर बात करते हुए कहा कि दिल्ली में 17,000 गेस्ट टीचर को परमानेंट करने वाली न्यूज़ गलत है और जिन गेस्ट टीचर को परमानेंट किया गया था वो दिल्ली सरकार ने किया था और अब उनकी भी नौकरी जाने वाली है।
तो आपने तो कैबिनेट नोट भी नहीं बनाया, कोई बिल भी नहीं लाया और सीधे शिक्षकों को भेज दिया Manoj Tiwari के दरवाजे। तो Manoj Tiwari उन 17,000 शिक्षकों के साथ खड़ा है, भारतीय जनता पार्टी उन 17,000 शिक्षकों के साथ खड़ी है। आप उन्हें कृपया अपने जो छद्म भरी बातें हैं उनमें फंसाने की कोशिश न करें। भारतीय जनता पार्टी सभी तरह के कॉन्ट्रैक्ट के लोगों को परमानेंट करने की, उनको अगर कोई टीचर 58 साल 60 साल तक काम करता है तो कॉन्ट्रैक्ट वाले भी 58-60 साल तक काम करें। हम तो रोजगार और बढ़ाने के इच्छुक हैं, हम घटाने के कभी भी पक्षधर नहीं।
साथ ही केजरीवाल पर सीधा निशाना साधते हुए कहा कि केजरीवाल मानकर बैठे हैं कि कानून जो बनते हैं वो तोड़ने के लिए हैं।
कानून बनते हैं, लेकिन कुछ लोग सोचते हैं कानून तोड़ने के लिए बनते हैं और लोग सोचे ना सोचे, अरविंद केजरीवाल जी तो मान के बैठे हैं कि कानून बनता है तोड़ने के लिए।